Welcome back. और ये तमाम मेरे इर्द गिर्द खूबसूरत paintings हैं और जो इनको इनको इस शक्ल में लेकर आई हैं वो हमारे साथ मौजूद हैं। बारह साल का इनका एक्सपीरियंस है। मिक्स पेंटिंग करती हैं, उसमें डिफरेंट एब्स्ट्रैक्ट पेंटिंग भी करती हैं और इसके अलावा भी अपनी पेंटिंग के हवाले से आपको बताएंगी, मुख्तलिफ एग्जीबिशंस का हिस्सा रही हैं। हमारे साथ शायरा अरीज़ मौजूद है, नाम इनका शायरा है, ये पेंटर। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप?
अस्सलाम वालेकुम।
ठीक ठाक हैं?
अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह।
तो शायरी नहीं करती हैं, पेंटिंग करती हैं।
नहीं, नहीं <laughs> बिल्कुल पेंटिंग करती हूँ।
शायरी या फिर ये है कि अपने कलर्स के ज़रिए करती हैं, ये भी कल।
बिल्कुल, वो भी समझ लें कि एक आर्ट है, शायरी करना और ये भी एक आर्ट है।
हाँ, आपने शायरा कब से सीखा है? इस सीखा है प्रॉपर पेंटिंग वगैरह करना?
अ, समझ लें कि ये एक ख़ानदानी जो होती है ना चीज़, वो ट्रांसफ़र जी, जी, बिल्कुल वो चीज़ हैगी।
विरसा है ये।
मेरे मामू माशाअल्लाह आर्टिस्ट, मेरी अम्मी माशाअल्लाह आर्टिस्ट, तो वो अब मेरे अंदर वही चीज़।
अच्छा, उनको देख देख के आपने किया है।
बिल्कुल, बिल्कुल, उनको देख-देख के बचपन से उनको देख रहे हैं तो बस वो एक चीज़ खुद ब खुद आ आ गई अंदर।
हम्म, अच्छा अच्छा, अगर हम paintings का, क्योंकि ज़ाहिर है paintings का ना अपना अपना कोई मकसद होता है या उस पर कोई मीनिंग भी होता है।
बिल
ये वाली जैसे पेंटिंग है, बड़ी ब्यूटीफुल है और वॉल हैंगिंग भी हो सकती है आपके लिए।
बिल्कुल।
सो, इसका क्या मकसद है शायरा?
जी, देखिए ये अ, एब्स्ट्रैक्ट हैगी और इसमें जो ये कलर्स हैंगे ना, ये इन एक अ, इंसान को अंदर की उसकी जो फीलिंग्स होती हैं, तो ये वो चीज़ निकल के बाहर आती है।
हम्म हम्म हम्म
अब उस वो खूबसूरत अंदाज़ में देखने वाले उसको अलग-अलग तरह से जज करते हैं।
हम्म हम्म हम्म
हर इंसान का अपना कलर देखने का अंदाज़ है, तो हर इंसान को अपने हिसाब से जज करना आता है, तो वो हर चीज़ जो है ना
हाँ, अच्छा, ये आपकी अंदर की फीलिंग्स है।
बिल्कुल, बिल्कुल, ये फीलिंग्स हैं।
अच्छा, ये वाली फीलिंग्स अच्छी हैं, ये आईएमएफ से कर्जा मिलने के बाद जब खुशहाली आ जाएगी वो वाली फीलिंग्स हैं।
बिल्कुल, <laughs> बिल्कुल।
<laughs> और बाकी जो हमारी फीलिंग्स है ना वो बहुत दुखी हैं आजकल, तो वो ये प्यारे प्यारे कलर्स में उसकी अक्कासी नहीं हो सकती। लेकिन ये बहुत ब्यूटीफुल है, बहुत अट्रैक्टिव है, यानी इसको देख के एक मिनट आप रुकते हैं। अच्छा, जैसे ये आपकी पेंटिंग है, इसमें तो आपने और चीज़ों का भी इस्तेमाल किया है, ये क्या है?
जी, जी, ये मि ये मिक्स मीडिया आर्ट है और ये अमेरिकन आर्ट है और इसमें आप मैंने ना क्रिएटिविटी दिखाई है अपनी।
हम्म हम्म
इसमें ये फ्लावर्स मैंने अ, पेपर से खुद अ, बनाए और ये सारी चीज़ें मैंने खुद से बनाई हैं।
अच्छा, ठीक है। ये किससे बनाया है? ये पेपर से ही बनाया है?
जी, ये थर्माकोल है, ये बॉल्स थी, इनको मैंने खुद तैयार किया।
ओके, क्या मैसेज इसमें आप दे रही हैं? Dream, inspire and you can do it.
देखिए, इसमें ना फ्रीडम है।
अच्छा,
तो इसमें एक जैसे बर्ड्स दिखाएं तो वो एक फ्रीडम हैगी, एक फैमिली फ्रीडम होती है, तो इसमें फ्रीडम है।
हम्म हम्म अच्छा, फ्रीडम है, फ्रीडम का एहसास हो रहा है आपको इससे।
जी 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 बिल्कुल।
ठीक है। और आपने कहाँ कहाँ किन एग्जीबिशंस में पार्टिसिपेट किया और अपनी जर्नी के बारे में हमें कुछ बताइए।
बिल्कुल, मैं वैसे तो सऊदी अरब में रहती थी, बारह साल से वहीं पे थी।
हम्म हम्म
वहाँ माशाल्लाह मेरा स्टूडियो था, बच्चों को सिखाना, और वहाँ पे एग्जीबिशंस की, वहाँ अरब अरब्स थे उनके साथ, इमराती थे उनके साथ बहुत अच्छा टाइम गुज़रा, बहुत अच्छा वक्त गुज़रा है वहाँ पे।
अच्छा।
तो वहाँ माशाल्लाह से मैंने बहुत एग्जीबिशंस वगैरह की और मेरे अपने घर में मैंने माशाल्लाह स्टूडियो बनाया हुआ था।
लोग जो हैं वो बाहर, जिस तरह आप रहीं सऊदीया वगैरह में, तो वहाँ पर paintings खरीदने का शौक रखते हैं?
बिल्कुल, हम यहाँ तो मैं जब आई तो आ, मैं देख के हैरान थी, यहाँ पे माशाल्लाह से डोनेशन बहुत ज़्यादा है, डोनेट की जाती है।
हम्म
मैंने ख़ुद अभी रिसेंटली बिल्कुल, यहाँ पे मैंने अभी ख़ुद डोनेट किए हैं सैलाब ज़दगान के लिए, दो एग्जीबिशन की थी मैंने, उसमें माशाल्लाह मैंने ख़ुद भी की थी डोनेट।
अच्छा, डोनेट की जाती हैं paintings? ओके। हम्म हाँ। अच्छा अच्छा, ये क्या बनाया है आपने?
जी, ये ये फ्री मैं ना ज़्यादातर वुमेंस की फ्रीडम पे काम करती हूँ।
अच्छा।
ये एक औरत का जो ख्वाब होता है ना, जो एक वक्त के साथ चल रहा होता है, तो वो एक ये वो चीज़ है कि एक वक्त गुजरता हुआ वक्त और उसकी फ्रीडम, वो दोनों एक साथ नहीं चल सकते।
हम्म हम्म हम्म
तो अपना वो जो उसका फ्रीडम होता है ना, वो उस, उसी वक्त पे होता है। वो पूरी तरह से आज़ाद नहीं है, ज़िम्मेदारियाँ हैं।
अच्छा। हम्म
तो इसमें मैंने वही चीज़ क्रिएट की है। तो ये भी मिक्स मीडिया आर्ट है, इसमें एब्स्ट्रैक्ट है।
अच्छा। ओके। कुछ म्यूजिक भी है इसमें? ये वाली चीज़ें हमें म्यूजिक जैसी।
जी जी जी, ये जो म्यूज़िक है ये ये एक फीलिंग्स हैं, क्योंकि आप जब भी कुछ सॉन्ग वगैरह सुनते हैं तो आपके अंदर एक फीलिंग्स आती हैं, तो वो ही चीज़ मैंने इसमें दिखाई है।
हम्म हम्म अच्छा, ये आप अकेले खुद ही करती हैं या कोई, जिस तरह आपने कहा कि वालदा भी क्योंकि आर्टिस्ट हैं तो वो भी कुछ आपको साथ में बताती हैं?
नहीं नहीं नहीं, ये मैं खुद करती हूँ और इतने टाइम में बस आ, मैं जब वहाँ यहाँ रही तो बस वो उसके बाद से जो है ना, वहाँ जब मैं सऊदी अरब में गई तो वहीं से मैंने स्टार्ट किया था काम।
हम्म हम्म
तो वहीं से ये चीज़ अंदर हुई कि नहीं, कुछ ना कुछ करना चाहिए। मेरे हस्बैंड माशाल्लाह से बहुत सपोर्टिव हैं, मेरे इन लॉज माशाल्लाह बहुत सपोर्ट करते हैं, तो सबने बहुत सपोर्ट किया और अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह ने यहाँ तक पहुँचाया।
हम्म सही। अच्छा, ये जो सामने एक और पेंटिंग है जिसमें कॉइन्स हैं, आ, वो नीचे जो रखी हुई है हमने, डॉलर्स होते तो ये वापस ना जाती, इसमें मिक्स कॉइन्स हैं तो चलो हम वापस दे देंगे।
जी जी बिल्कुल, हाँ। <laughs> बिल्कुल, इसमें मेरे हस्बैंड की मेहनत ज़्यादा है और उन उनको कलेक्ट करने का बहुत शौक़ है, तो उनको देख के मुझे भी शौक़ हुआ, तो मैंने कहा कुछ ना कुछ इससे भी आर्ट क्रिएट करना चाहिए, तो मैंने फिर इससे भी आर्ट क्रिएट की।
<laughs> अच्छा, कॉइन उन्होंने इकट्ठे किए थे? अच्छा अच्छा, हाँ ठीक।
तो
अच्छा, ये है क्या इसमें आप क्या पैगाम क्या दे रही हैं? भाई गौर इसमें और गौर से दिखाएं, करीब से जो कॉइन्स है ना उनको मज़ीद दिखाएं।
इसमें जी।
और एक जो उसमें आ, मतलब क्या ये, हाँ ये वाला जो है ये क्या?
एक जी, एक जो है मेडल है, ये जो ये हाथ पे है ना, ये मेडल है।
अच्छा मेडल है ये,
और ये जो सारे कॉइन्स हैं ये हर कंट्री का ओल्ड कॉइन है।
सही, ठीक है।
और ये जितने भी कॉइन्स हैं इनको एक जगह क्रिएट करने का मकसद ये है कि हर मुल्क अगर इसी तरह एक साथ मिलकर रहें तो वो बहुत सक्सेस हासिल कर सकते हैं, बिल्कुल दुनिया बदल सकते हैं।
हम्म हम्म हाँ सही, दुनिया बदल सकती है
तो ये वही चीज़ है,
और उसमें फिर आपको मेडल मिल सकता है। मेडल इन अ सेंस के सक्सेस हो सकती है, बेहतरी हो सकती है, इत्मीनान हो सकता है।
बिल्कुल, यानी सक्सेस, बिल्कुल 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 बिल्कुल।
सही। तो ये जब आप paintings वगैरह बना रही होती हैं तो कोई डिस्ट्रैक्शंस होती हैं आपको? क्या वन गो में बनाती हैं या पहले बनाती हैं फिर थोड़ा ब्रेक लेती हैं?
थोड़ा ब्रेक तो लेना पड़ता है, आपको पता है जहाँ बच्चे होते हैं वहाँ ब्रेक तो लाज़मी है।
हम्म तो बच्चे आके नहीं चीज़ों में कोई एक्स्ट्रा लाइन लगा के चले जाते?
नहीं, मैंने बहुत डिसिप्लिन से रखा हुआ है बच्चों को, तो जो मेरी जगह है वहाँ नहीं नहीं <laughs> बहुत बच्चों को नहीं, मम्मा की जो जगह है वहाँ पे नहीं बिल्कुल टच करना है।
अच्छा, मैं समझी paintings को, paintings को डिसिप्लिन से रखा हुआ है जी। हाँ।
वो खुद समझाया हुआ है कि बेटा ये चीज़ ऐसी है, आपने इसको हाथ नहीं लगाना है।
हम्म हम्म
तो बच्चे इस चीज़ को समझते हैं, माशाल्लाह बच्चे बहुत अच्छे हैं, तो इस चीज़ को समझते हैं, नहीं करते, नहीं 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 करते
हम्म नहीं करते। वैसे आज की गुफ्तगू से हमें ये पता चला कि आपके इर्द गिर्द सारे लोग बहुत अच्छे हैं माशाल्लाह, है ना?
माशाल्लाह सब बहुत अच्छे हैं, बहुत सपोर्टिव हैं।
क्योंकि सब सबकी आज बात हो गई है, बच्चों की, शौहर की, इन लॉज की, अम्मी की, मामू की,
बिल्कुल बिल बिल्कुल बिल्कुल सब माशाल्लाह बहुत अच्छे हैं, बहुत साथ देते हैं, यहाँ तक पहुँचने में बहुत साथ दिया है, बहुत ज़्यादा।
जाहिर है। हाँ अच्छा, आपके बराबर में भी ये पेंटिंग है, इसमें आप क्या मैसेज दिया है आपने?
ये ये एक पूरा सेट मैंने बनाया है। ये एक अ, समझ लें कि हर सन के हिसाब से एक होती है ना, तो मैंने वो क्रिएट की है।
हम्म
हर सन में आपको अलग नज़र आएगा।
अच्छा अच्छा, हर ईयर में इस तरह।
तो ये मैं जी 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 बिल्कुल बिल्कुल।
अच्छा ठीक।
तो ये फोर हैं, फोर पीस हैं, उनको इस तरह से मैंने क्रिएट किया है।
तो कौन से ईयर की है ये? कौन से ईयर की है ये? कोई ईयर स्पेसिफिक है या वैसे ही?
देखिए नहीं नहीं, वैसे ही जैसे एक वक्त गुजर रहा है, ओल्ड से आगे आगे।
अच्छा ठीक है। अच्छा, एक पेंटिंग हमने वहाँ पीछे भी लगाई है, अपनी पेंटिंग को हटाया हमने और ये पेंटिंग लगाई है और इसमें भी कॉइन्स नजर आ रहे हैं। ये क्या पेंटिंग है?
जी जी जी। ये ज़्यादातर जो बेचारे लोग बाहर जाते हैं ना, उनकी मेहनत किसी को नज़र नहीं आती, सिर्फ पैसा नज़र आता है।
हम्म हम्म
तो ये वही चीज़ मैंने दिखाई है कि एक लेबर वहाँ जिस तरह से काम कर रहा होता है, तो इसमें आपको अलग अलग कलर्स नज़र आएंगे।
हम्म
ये कलर्स सबके फ्लैग्स, उनके कलर्स,
अच्छा, ये जो ऊपर येलो और वाइट और ब्लू कलर है, ठीक है।
बिल्कुल बिल्कुल, ये जो फ्लैग्स उनके कलर्स हैं।
हाँ।
और ये हर कंट्री में जिस तरह से लेबर्स काम कर रहे हैं, उनकी मेहनत तो नज़र नहीं आती है, लेकिन ये कि वो उसका सिर्फ पैसा नज़र आता है लोगों को, लेकिन उनकी मेहनत वो जिस तरह से कर रहे होते हैं ना, मुझे लगता है कि वो बहुत मेहनत करते हैं, बहुत ज़्यादा, जो लोगों को नहीं नज़र आती है।
हम्म हम्म। हम्म।
तो मैंने वही चीज़ इसमें दिखाई है।
हम्म। इस इसमें भी इंस्पिरेशन जो है ना आपकी आपके हस्बैंड होंगे, उनको आपने देखा होगा कि ये बहुत मेहनत करते हैं और लोग समझते हैं कि इनके पास बहुत पैसे आ रहे हैं या ये बहुत कमा रहे हैं।
बिल्कुल। <laughs> बिल्कुल, बहुत मेहनत करते हैं। और नहीं, उसके अलावा भी हम वहाँ लेबर्स को देखते हैं ना, तो बहुत देख के लोगों ये होता है कि वो अपनी स्टोरीज़ भी मेरे हस्बैंड जैसे बताते हैं कि वो लेबर था, वो उस तरह से यहाँ तक पहुँचा है, किस तरह से उसने मेहनत की, तो वहाँ बिल्कुल बिल्कुल वही इंस्पायर करता है।
हाँ। तो वो वो आपको इंस्पायर करती हैं। तो ये ये जो इसमें कॉइन्स हैं ये नीचे ज़मीन के नीचे क्यों दबे हुए हैं?
ये ज़मीन का इंसान जो मेहनत से, मतलब एक चीज़ जो खोदना, वो जिस तरह से दिखाया मैंने कि वो खोद के निकाल रहा है, तो मेहनत करके मुशक्क़त करके निकल मतलब कमा रहा है, तो वो एक चीज़ वो दिखाई है मैंने।
सही, मेहनत करके और फिर इनको हासिल कर रहे हैं। अच्छा, आप क्या शायरा क्या और करना चाहती हैं अपनी paintings के ज़रिए, क्या आपका अब आगे प्लान है?
मेरा आगे यही प्लान है कि मैं कुछ आ, मैं मेरी कोशिश होती है मैं कुछ न्यू करूं, क्योंकि पेंटर्स तो सब है माशाल्लाह, सबका काम बहुत अच्छा है और Pakistan में मैंने देखा कि बहुत अच्छा काम हो रहा है।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
तो वहाँ पे मैं जैसे वहाँ पे जो रही हूँ सऊदी अरब में, तो वहाँ पे इमराती मैंने देखे हैं एक दूसरे को बहुत ज़्यादा सपोर्ट करते हैं बहुत।
हम्म।
तो मैं जब उनके साथ होती थी ना, वो अपनी कंट्री से पहचाने जाते थे, तो मुझे एक दिल में होता था कि मुझे भी अपना नाम अपनी कंट्री से बनाना है।
हम्म।
तो मैं 12 साल की रिहाइश सब कुछ छोड़ के यहाँ से इसलिए आई क्योंकि मुझे अपना यहाँ से नाम बनाना था, पहचान बनानी थी अपने मुल्क से।
हम्म।
मैं इस चीज़ को यहाँ इसलिए लाई कि मतलब मेरा मुल्क, मेरा मुल्क क्यों ना हो।
हम्म। अच्छा, ये तो आ, लेकिन ये है कि जब हम paintings की और इस तरह के आर्ट की बात करते हैं तो इसकी ज़्यादा अपॉर्चुनिटी और एवेन्यूज़ आपको अनफॉर्चुनेटली कहना चाहिए, लेकिन अपने मुल्क में नहीं मिलते, बाहर ही ज़्यादा मिल रहे होते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो फिर आप उसको कैसे केटर करती हैं, क्योंकि हमारे मुल्क में ज़ाहिर है हालात ऐसे हैं, आ, लोगों के पास आर्ट को उस तरह एंजॉय करने का मौका नहीं है, उस तरह से उनकी आ, आप कह लीजिए फाइनेंशियल कंडीशन नहीं है कि वो अपनी ज़रूरतों के अलावा चीज़ों पे खर्च करें।
हालात ऐसे हैं। हाँ। हम्म हम्म। जी जी। हम्म। लेकिन मैं आप मैंने इस इतने वक्त में जो देखा, जो मेरा एक्सपीरियंस रहा है, मैंने देखा है माशाल्लाह यहाँ पे डोनेट बहुत होती हैं।
अच्छा, डोनेशन के हवाले से आप
डोनेशन बहुत होता है और यहाँ जो लोग बाय करते हैं ना, वो बहुत दिल खोल के करते हैं।
हम्म।
ये चीज़ बहुत अच्छी लगी मुझे यहाँ पे, तो मुझे देख के बहुत अच्छा लगा और यहाँ पे सपोर्ट करते हैं।
हम्म।
मैं जब आई थी, मैं सच में मुझे इतना नहीं था कि यहाँ मुझे कोई इतना सपोर्ट करेगा, लेकिन जब मैं आई तो माशाल्लाह मुझे आर्ट काउंसिल वालों ने भी बहुत सपोर्ट किया, शाह साहब ने बहुत सपोर्ट किया, सबने, वहाँ के आर्टिस्ट बहुत अच्छे हैं और भी आर्टिस्ट।
हम्म। हम्म। जी, आर्ट्स काउंसिल वैसे भी एक वो जगह है, ये तमाम लोगों के लिए ही है कि अगर आपके आर्ट का या कोई भी ऐसी चीज़ है तो आप वहाँ पर जा सकते हैं और बिल्कुल अपनायत भी फील कर सकते हैं, अपना काम भी शोकेस कर सकते हैं।
जी बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल। और बहुत अच्छा, मतलब वहाँ का आप कह रहे हैं माहौल इतना अच्छा है, कोई टेंशन नहीं।
हाँ। जी बिल्कुल। अहमद शाह साहब की बहुत काविशें हैं, खैर आर्ट्स काउंसिल के हवाले से।
बिल्कुल, बहुत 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 मुझे उन्होंने सपोर्ट किया, तो बहुत अच्छा ट्रीट किया।
हम्म।
तो मुझे सब मैंने सिर्फ यहाँ पे ये था कि मैं सेल्फ थॉट मैंने किया अब तक, तो मुझे था कि नहीं मुझे जाना है, मुझे देखना है, सीखना है, मैं चेक करूँगी किस तरह से काम हो रहा है, क्या है।
हम्म हम्म।
तो वो इंसान जब खुद कर रहा होता है ना तो उसको एक चीज़ होती है कि नहीं मुझे सीखना है, देखना है, मुझसे ज़्यादा तजर्बेकार वहाँ बैठे हुए हैं, मुझसे ज़्यादा अच्छा काम कर रहे हैं।
हम्म। अच्छा, कैसी पेंटिंग अब आप बनाना चाहती हैं? जैसे आप कैनवस पे बना रही हैं, मुख्तलिफ पेंट्स यूज़ कर रही हैं, लेकिन और भी लोग मुख्तलिफ नाम लेते हैं कि अब मुझे उस लेवल तक पहुंचना है या वैसी paintings बनानी है, तो आपका कुछ ऐसा है?
हम्म। जी, मेरा बस ये होता है कि मुझे ना कुछ न्यू क्रिएशन करनी है। आर्टिस्ट जो होता है वो कचरे से भी आर्ट बना लेता है, तो मेरी कोशिश ये होती है कि मुझे अगर कोई भी ऐसी चीज़ मिल रही है, आप यकीन करें मेरे पास कचरा ज़्यादा जमा होता है, तो कोई बच्चों के टॉयज़ भी होते हैं ना, मैं उनमें से भी चीज़ें निकाल के रख लेती हूँ।
हम्म। हाँ, ये ये ना उसी में से निकले हुए कहीं से, ये चीज़ें जो निकली हुई है ना, ये इन्होंने कुछ भी घर की चीज़ें ज़ाया नहीं की हैं और इन्होंने हर चीज़ को इस्तेमाल कर लिया है।
तो कुछ ना कुछ बिल्कुल बहुत सी जी बिल्कुल। देखिए आप पेपर से क्या कुछ किया जा सकता है। हाँ, पेपर से आप देखें बहुत कुछ किया जा सकता है।
ठीक। तो शायरा, प्लेजर मीटिंग यू, बहुत अच्छा लगा आपसे मुलाकात करके और आपकी अच्छी सोच है, आप आगे बढ़िए, बेहतर काम कीजिए, ये हमारी दुआ है और आप हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ लाई उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you, thank you.
और यहाँ पर एक ब्रेक आ गया है, ब्रेक के बाद हमारे एक और मेहमान, उनसे आपकी मुलाकात करवाएंगे।